जीवन का आधार, प्योरिटी की रॉयल्टी। आज स्नेही का सागर अपने स्नेही बच्चों को देख रहे हैं, बिल्कुल स्नेही अवस्था में, उस प्यार भरी एहसास में बैठेंगे। चारों ओर के स्नेही बच्चे रूहानी सूक्ष्म डोरी में बंधे हुए अपने स्वीट होम में पहुँच गए हैं। स्वीट होम मधुबन में सामने बाबा, और बाबा हमें नशा बढ़ाते जा रहे हैं। जैसे बच्चे स्नेह से खींचकर पहुँच गए हैं, वैसे बाप भी बच्चों के स्नेह की डोर में बंधा हुआ बच्चों के सम्मुख पहुँच गए हैं। कितना सुंदर एहसास, बाबा भी पहुँच गया और हम भी पहुँच गए। अब ये महामिलन, इसके परमानंद में जाएँगे। बाप दादा देख रहे हैं कि चारों ओर के बच्चे भी दूर बैठे भी स्नेह में समाये हुए हैं। सम्मुख के बच्चों को भी देख रहे हैं और दूर बैठे बच्चों को भी देख देख हर्षित हो रहे हैं। ये रूहानी अविनाशी स्नेह। बाबा ने तीन स्नेह की बातें की हैं। दूसरा परमात्म स्नेह और आत्मिक स्नेह सारे कल्प में अभी अनुभव कर रहे हो। अभी अभी मीन्स बिल्कुल अभी अभी। कैसा अनुभव कर रहे हैं हम? ये रूहानी रूह का अविनाशी, कभी खत्म नहीं हो सकता ऐसा प्यार, अनकंडीशनल, बेहद का परमात्म स्नेह, वो चुंबक की तरह खींचता और उसका स्नेह की कशिश हमें कितनी भरपूरता में लेके जाती। और आत्मिक स्नेह, हमारी आत्मा का भी स्नेह हर आत्मा भाई के लिए, हर आत्मा भाई को उस आत्मिक स्नेह में उसमें महसूस करना। तो बाबा कर रहे हैं ये पूरे कल्प में अभी अनुभव कर रहे हो आप। बाप दादा हर एक बच्चे की पवित्रता की रॉयल्टी देख रहे हैं। ब्राह्मण जीवन की रॉयल्टी है ही प्योरिटी, तो हर एक बच्चे के सर पर रूहानी रॉयल्टी की निशानी प्योरिटी की लाइट का ताज देख रहे हैं। आगे वाली वाणी में पैराग्राफ में बाबा पूरा स्वदर्शन कराएँगे, वो पाँच स्वरूप की ड्रिल कराने वाले हैं कि हमारी प्योरिटी कैसे शुरू से कायम थी। तो बहुत ही प्यारा अनुभव बाबा करा रहे हैं। आप सभी भी अपने प्योरिटी का ताज, रूहानी रॉयल्टी का ताज देख रहे हो।
पीछे वाले भी देख रहे हैं। कितनी शोभनीक ताजधारी सभा है। इतना पवित्रता का औरा का वायुमंडल बन गया है डायमंड हॉल में कि तेजों में चारों तरफ से वो परम पवित्र वायुमंडल में बाबा को ऐसा लग रहा है बड़ी शोभनीक, बड़ी सुंदर, सबने ताज पहने हुए प्योरिटी के, इतनी प्यारी सभा दिख रही है। है ना पांडव, ताज चमक रहा है ना, ऐसी सभा देख रहे हो ना कुमारियां, ताजधारी कुमारियां हो ना। बाप दादा देख रहे हैं कि बच्चों की रॉयल फैमिली कितनी श्रेष्ठ है। नशा चढ़ाएंगे अपनी रॉयल फैमिली का। अपने अनादि रॉयल्टी को याद करो, जैसे हमने भी ड्रिल में किया था। जब बाप आत, आप आत्माएं परमा, परम धाम में रहती हो तो आत्मा रूप में भी अपनी रूहानी रॉयल्टी विशेष है। सर्व आत्माएं भी लाइट रूप में हैं, लेकिन आपकी चमक सर्व आत्माओं में श्रेष्ठ है। याद आ रहा है परम धाम? जी बाबा, अनादिकाल से आपकी झलक फलक न्यारी है। कितनी प्यारी हमारी झलक और फलक प्योरिटी की। जैसे आकाश में देखा होगा सितारे सभी चमकते हैं, सब लाइट ही है, लेकिन सर्व सितारों में कोई विशेष सितारों की चमक न्यारी और प्यारी होती है। ऐसे ही सर्वात्माओं के बीच आप आत्माओं की चमक, रूहानी रॉयल्टी प्योरिटी की चमक न्यारी है। बाबा बहुत ही ज्यादा नशा चढ़ा रहे हैं कि आप तो हो ही विशेष, आप तो हो ही वाह वाह वो प्योरिटी के अल्टीमेट सितारे। तो बाबा पूरा दर्शन करा रहे हैं हमें अपना, याद आ रहा है ना। फिर आदिकाल में जाओ, आदिकाल को याद करो तो आदिकाल में भी देवता स्वरूप में रूहानी रॉयल्टी की पर्सनैलिटी कितनी विशेष रही। सारे कल्प में देवताई स्वरूप की रॉयल्टी और किसी की रही है? बाबा पूछ रहे हैं, रूहानी रॉयल्टी प्योरिटी की पर्सनैलिटी याद है ना? पांडवों को भी याद है, याद आ गया जी बाबा। फिर मध्यकाल में आओ तो मध्यकाल द्वापर से लेकर आपके जो पूज्य चित्र बनाते हैं उन चित्रों की रॉयल्टी और पूजा की रॉयल्टी द्वापर से अभी तक किसी चित्र की है? क्वेश्चन मार्क। चित्र तो बहुतों के हैं, लेकिन ऐसे विधि पूर्वक पूजा और किसी आत्माओं की है? इस्कॉन में देखेंगे, नजर डालेंगे एक सेकंड में कैसी पूजा पूजा होती है अष्टरत्नों की बाबा के साथ हमारी भी। तो चाहे धर्म पिताएं हैं, चाहे नेताएं हैं, चाहे चाहे अभिनेताएं हैं, चित्र तो सबके बनते, लेकिन चित्रों की रॉयल्टी और पूजा की रॉयल्टी किसी की देखी है?
डबल फॉरेनर्स ने अपनी पूजा देखी है। बाबा बार बार क्वेश्चन करके हमें नशा चढ़ा रहे हैं। आप लोगों ने देखी है या सिर्फ सुना है? ऐसे विधि पूर्वक पूजा और चित्रों की चमक रूहानियत और किसकी भी नहीं हुई है, ना होगी। क्यों? प्योरिटी की रॉयल्टी है, प्योरिटी की पर्सनैलिटी है। अच्छा, देख लिया अपनी पूजा। बाबा ने कहा मन बुद्धि में अपने दर्शन किए पूज्य स्वरूप के, नहीं देखी हो तो देख लेना। अभी लास्ट में संगम युग पर आओ तो संगम पर भी सारे विश्व के अंदर प्योरिटी की रॉयल्टी ब्राह्मण जीवन का आधार है। हमारी सबसे बड़ा खजाना क्या है हम ब्राह्मणों का, Brahma Kumaris का? प्योरिटी। प्योरिटी नहीं तो प्रभु प्यार का अनुभव भी नहीं, सर्व परमात्म प्राप्तियों का अनुभव नहीं। ब्राह्मण जीवन की पर्सनैलिटी प्योरिटी है और प्योरिटी ही रूहानी रॉयल्टी है। तो आदि अनादि आदि मध्य और अंत सारे कल्प में यह रूहानी रॉयल्टी चलती रही है। आज बाबा ने स्वयं ही हमें अनुभूति कराई, तो शुक्रिया बाबा। तो अपने आप को देखो, दर्पण तो आप सबके पास है ना। कौन सा दर्पण? क्या बाबा इशारा दे रहे हैं? देख सकते हो तो देखो, हमारे अंदर प्योरिटी की रॉयल्टी कितने परसेंट में है। एक सेकंड में भीतर जाएंगे, अपने प्यारे से मन बुद्धि को देखेंगे कि मेरे मन बुद्धि संस्कार जो एक सुंदर ठहराव में आते हैं, जब हम संगठन में होते हैं, जब मुरली का श्रवण और अनुभूतियों में होते हैं, महसूसता में होते हैं, तो हमारी प्योरिटी कितने पीक पर होती है। तो क्या ये हर पल रहती है? ट्वेंटी फोर इंटू सेवन सब चेक करेंगे तो बाबा बोलते हैं हमारे चेहरे से प्योरिटी की झलक दिखाई देती है, चलन में प्योरिटी की फलक दिखाई देती है। फलक मीन्स नशा, फलक अर्थात नशा। चलन में वह फलक अर्थात रूहानी नशा दिखाई देता है। देख लिया आपने को? म्यूट हो जाएंगे प्लीज। देखने में कितना समय लगता है? सेकंड है ना। तो सभी ने देखा अपने को, बाबा ने हमें चेकिंग भी कराई। अब बाबा सबसे बात कर रहे हैं। पहला नंबर है कुमारियां का। कुमारियां, झलक फलक है, अच्छा है, सभी उठो, खड़े हो जाओ। कुमारियां लाल पट्टा लगाकर बैठी है। एक सेकंड में विजुलाइज करेंगे सुंदर पवित्र कुमारियां, और सबने बड़े बड़े पट्टे लगा रखे हैं लाल रंग के, उस पे लिखा हुआ है एक व्रता। सुंदर लगता है ना? एक व्रता का अर्थ ही है प्योरिटी की रॉयल्टी। तो एक व्रता का पाठ पक्का कर लिया है।
वहाँ जाकर कच्चा नहीं कर लेना, वहाँ जाकर मीन्स मधुबन से जाकर दूर, जब सेंटर में जाएँगे या अपने अलग जहाँ जाएँगे रहने की जगह पर। और कुमार ग्रुप उठो, कुमारों का ग्रुप भी अच्छा है। कुमारों ने ड्रिल में प्रतिज्ञा का पट्टा बाँध लिया है। बाबा डिफरेंस बता रहे हैं, कुमारियों ने तो स्थूलता में भी उसको धारण कर दिया और अंदर से भी, और कुमारों ने प्रतिज्ञा का पट्टा बांधा है, अर्थात सदा निरंतर प्योरिटी की पर्सनालिटी में रहने वाले कुमार हैं। बाबा कहते हैं आपने अंदर से एक प्रतिज्ञा कर ली है, ऐसे हैं बोलो जी हाँ, ना जी या हाँ जी, या वहाँ जाकर पत्र लिखेंगे थोड़ा थोड़ा ढीला हो गया, ऐसे नहीं करना। जब तक ब्राह्मण जीवन में जीना है तब तक संपूर्ण पवित्र रहना ही है। ऐसा वायदा है, पक्का वायदा है तो हाथ हिलाओ। तो सब हाथ हिलाएँगे एक हाथ से, मन से। टीवी में आपके फोटो निकल रहे हैं। अब हम यहाँ ये बात का नशा चढ़ाएँगे, बाबा चाहे कुमारियों को बोले, चाहे पांडव को बोले, चाहे टीचर्स को बोले, चाहे अदर कुमार, जो किसी को बोले, इस समय बाबा वो हमारे लिए बोल रहा है। तो हम सब भी, बाबा क्या बोल रहा है कि जो ढीला होगा उसको ये चित्र भेजेंगे। तो बाबा ने इस समय हमारा मधुबन में सबके साथ चित्र निकाल लिया। हमारी हाईएस्ट प्योरिटी की जो कॉन्शियस इस समय आई हुई है, तो बाबा ने इतना सुंदर अपने सम्मुख वाला जो बाबा का मिलन चल रहा है उसका हमारी प्यारी सी फोटो अपने दिल में कैद कर ली। तो बाबा ने बोला ये जो फोटो आपकी सुंदर सी है इसको ध्यान रखना, ठीक है, पक्के हो, पांडव तो पक्के होते हैं, पक्के पांडव बहुत अच्छा। तो एक सेकंड में नजर देखेंगे, आज हमने बाबा को फोटो अपनी दे दी, फोटो खिंचवा के रखा है कि बाबा हम इतने हाईएस्ट प्योरेस्ट रूहानी पर्सनैलिटी वाले बच्चे हैं। तो प्योरिटी की वृत्ति है शुभ भावना, शुभ कामना। अब इस पैराग्राफ में बाबा बहुत ही नशा और एग्जाम्पल से पूरा बता रहे हैं कि कैसे हमें अपनी वृत्ति और कृति में उस प्योरिटी को कायम रखना है। तो बाबा बोलते हैं जो वृत्ति है वो क्या है, हमारी वृत्तियों में क्या होना चाहिए, शुभ भावना और शुभ कामना, कोई कैसा भी हो लेकिन पवित्र वृत्ति अर्थात शुभ भावना, शुभ कामना। और बाबा दूसरा क्या बता रहे हैं, वृत्ति के बाद दृष्टि, जो पवित्र दृष्टि अर्थात सदा हर एक को आत्मिक रूप में देखना, वह फरिश्ता रूप में देखना, या तो हम आत्मिक रूप में देखें या फरिश्ता में। तो वृत्ति दृष्टि बाबा ने क्लियर कर दी, वृत्ति में शुभ भावना शुभकामना सबके लिए और दृष्टि में सबके लिए आत्मिक भाव। और तीसरा है कृति, अर्थात कर्म में जो भी कर्म में सदा हर आत्मा को सुख देना और सुख लेना, मीन्स मेरे हर कर्म से या तो मैं सुख दे रही हूँ या ले रही हूँ, यह है प्योरिटी की निशानी। वृत्ति दृष्टि और कृति तीनों में यह धारणा हो।
कोई क्या भी करता है, दुख भी देता है, इंसल्ट भी करता है, लेकिन हमारा कर्तव्य क्या है? क्या दुख देने वाले को फॉलो करना है या बाप दादा को फॉलो करना है? एक्चुअली हम जिसको फॉलो करेंगे वैसा ही बनेंगे। तो बाबा सीधा सीधा बता रहे हैं साहब, फॉलो फादर है ना, तो ब्रह्मा बाप ने दुख दिया वह सुख दिया, सुख दिया ना, तो आप मास्टर ब्रह्मा अर्थात ब्राह्मण आत्माओं को क्या करना है? अब शुरू में जो भाई जी पूछ रहे थे ब्रह्मचार्य मीन्स ब्रह्मा बाबा को फॉलो करना है। कोई दुख देवे तो आप क्या कहेंगे? दुख देंगे? नहीं देंगे। बहुत दुख देवे तो बाबा पूछ रहे हैं कि छोटा मोटा किसी ने दुख दिया तो आप दुख नहीं देते हो, लेकिन यदि बहुत दुख देवे कोई आपको, बहुत गाली देवे, बहुत इंसल्ट करे, तो थोड़ा तो फील करेंगे ना या नहीं? बाबा पूछ रहे हैं, कुमारियां फील करेंगी थोड़ा तो फॉलो फादर। अब बाबा को और हमको भी पता है जो फीमेल कॉस्ट्यूम में हम आत्माएं हैं तो थोड़ा हम लोग सेंसिटिव होते हैं, कोई बहुत ज्यादा कह दे तो हल्का सा, तो बाबा वहां हमें क्लियर कर रहे हैं कि नहीं, जिसका जो संस्कार है वो करे, आपको नहीं करना है, आपको सिर्फ फॉलो फादर करना है। यह सोचो मेरा कर्तव्य क्या है, उसका कर्तव्य देख अपना कर्तव्य नहीं भूलो। वह गाली दे रहा है, आप सहनशील देवी, सहनशील देव बन जाओ। आपकी सहनशीलता से गाली देने वाले भी आपको गले लगाएंगे। सहनशीलता में इतनी शक्ति है, लेकिन थोड़ा समय सहन करना पड़ता है। तो सहनशीलता के देव या देवियां होना हो, सदा यही स्मृति रहो रखो, मैं सहनशील का देवता हूँ, मैं सहनशीलता की देवी हूँ। तो देवता अर्थात देने वाला दाता। कोई गाली देता है, रिस्पेक्ट नहीं करता है, है तो किचड़ा है ना, कि अच्छी चीज है, तो आप लेते क्यों हो? तो बाबा बहुत ही प्यार से, बहुत ही सिंप्लीफाई करके क्लियर कर रहे हैं कि भाई कोई आपको बदबूदार गंदा किचड़ा दे, आप क्या करते हो? आप उसको रखोगे? तो किचड़ा लिया जाता है क्या? कोई आपको किचड़ा देवे तो आप लेंगे? नहीं लेंगे ना। तो रिस्पेक्ट नहीं करता, इंसल्ट करता, गाली देता, आपको डिस्टर्ब करता, तो ये क्या है? अच्छी चीजें हैं? बाबा पूछ रहे हैं, फिर आप क्यों लेते हो? थोड़ा थोड़ा तो ले लेते हो, पीछे सोचते हो नहीं लेना था। तो इसी समय हम अपनी मन बुद्धि को एक थॉट देंगे कि कोई मुझे कुछ भी देवे, कुछ भी देता रहे, लेकिन मुझे क्या देना है उस पर मुझे फोकस करना है। कोई जूते दे, गाली दे, बदबू वाली वाइब्रेशंस मेरे को पहुंचाए, लेकिन मुझे क्या देना है? मुझे अपने स्वरूप में टिककर अपनी प्यारी सी प्योरिटी की रॉयल्टी पर्सनालिटी में उसको सिर्फ दुआ देनी है।
कि इनका भी कल्याण हो जाएगा, हुआ ही पड़ा है। जितनी हम दुआ देंगे उतना हम पुण्य कमाएँगे। तो बाबा ने क्या नशा चढ़ाया कि थोड़ा थोड़ा भी नहीं लेना है, पीछे भी नहीं सोचना है, तो अभी लेना नहीं, लेना अर्थात मन में धारण करना, फील करना। तो बाबा कहते हैं बिल्कुल भी हमें नहीं लेना है, हमें तो ये सोचना है हमारा फोकस किस, किस पे और हमें देना क्या है। तो अपने अनादिकाल, आदिकाल, मध्यकाल, संगम काल, सारे कल्प के प्यूरिटी की रॉयल्टी, पर्सनैलिटी याद करो। बाबा ने फिर से बताया कितना हम चमक रहे थे परम धाम में, कितने हम रॉयल्टी के साथ, अदब के साथ, रॉयल मैनर्स में हमने जिया गोल्डन एजेट में। फिर अपने मूर्तियों में कितनी प्योरिटी से, कितनी आत्माओं को, भक्तों को सींचा उस प्यार से। फिर संगम पर हमने उस मन बुद्धि संस्कारों में प्योरिटी को भरकर बाबा की सारी प्राप्तियों का अनुभव किया। तो बाबा बोल रहे हैं याद करो उसको, कोई भी क्या भी करे अपनी पर्सनैलिटी को कोई छीन नहीं सकता। बाबा ने वरदान दे दिया, कोई कुछ भी करे लेकिन आपकी प्योरिटी की पर्सनैलिटी कोई नहीं छीन सकता। यह रूहानी नशा है ना, और डबल फॉरनर्स को तो डबल नशा है ना, डबल नशा है ना। तो जो डबल फॉरनर्स सुन रहे हैं वो बाबा उनको शाबाशी और दे रहे हैं। सब बात का डबल नशा, प्योरिटी का भी डबल नशा, सहनशील देवी देवता बनने का भी डबल नशा है ना। डबल सिर्फ अमर रहना, अमर भाव का वरदान कभी नहीं भूलना। तो हम सबको बाबा ने क्या बोल दिया, सदा अमर भाव, अमर नशा चढ़ाएँगे। अच्छा, जो प्रवृत्ति वाले हैं अर्थात युगल, वैसे सिंगल रहते हैं, तो बाबा उनको कर रहे हैं जो अकेले चल रहे हैं ज्ञान में, एक चल रहा है एक नहीं चल रहा है। कहने में युगल आता है, वह उठो खड़े हो जाओ। युगल तो बहुत हैं, कुमार कुमारियाँ तो थोड़े हैं, कुमारों से तो युगल बहुत है। तो युगल मूर्त बाप दादा ने आप सबको प्रवृत्ति में रहने के लिए डायरेक्शन क्यों दिया है? अभी जो धारणाएँ वाले जो युगल चल रहे हैं, बाबा उनको शाबाशी दे रहे हैं। तो हम सब ये शाबाशी के पात्र हैं। जो हम प्योरिटी में चल गए, यदि हमारे युगल नहीं भी चल रहे ज्ञान में, तो हमारा युगल कौन है? वो शिव है। तो हम उसके साथ ही अपना उस परमानंद में, उस प्योरिटी के रॉयल्टी में इन वरदानों को अनुभव करेंगे, स्वीकार करेंगे। तो बाबा क्या बोल रहे हैं, आपको युगल रहने की छुट्टी क्यों दी है? बाबा पूछ रहे हैं, क्यों नहीं आपको मधुबन में रखा हमने, क्यों आपको प्रवृत्ति में रहने को छुट्टी दी है? प्रवृत्ति में रहने की छुट्टी क्यों दी है जानते हो? क्योंकि युगल रूप में रहते इन महामंडलेश्वरों को आपको पाँव में झुकाना है। पाँव में झुकाना मीन्स वो भी आपका रिगार्ड करें, दिल से शुक्राने करें, आपके गीत गाएँ, आपकी महिमा करें। है ना इतनी हिम्मत? यह लोग कहते हैं साथ में रहते पवित्र रहना मुश्किल है, और आप क्या कहते हो? मुश्किल है या सहज है? बहुत सहज है, बिल्कुल सहज है, पक्का है या कभी इजी कभी लेजी। लेजी मीन्स कभी टोल मटोल करते हो, ढीले हो जाते हो। इसलिए बाप दादा ने ड्रामा अनुसार आप सबको दुनिया के आगे विश्व के आगे एग्ज़ाम्पल बनाया है कि हम ही वो धार मूर्त चैतन्य एग्जाम्पल्स रोल मॉडल्स हैं चैलेंज करने के लिए। तो कितना प्यारा आज बाबा नशा चढ़ाता ही जा रहा है, चढ़ाता ही जा रहा है। तो प्रवृत्ति में रहते भी निर्वत मीन्स छूटे हुए न्यारे प्यारे, अपवित्रता से निर्वत रह सकते हो। जी बाबा तो चैलेंज करने वाले हो ना, सभी चैलेंज करने वाले हो, थोड़ा थोड़ा डरते तो नहीं हो, थोड़ा भी तो नहीं डरते हो। चैलेंज तो करें लेकिन पता नहीं क्या हो, तो चैलेंज करो विश्व को, क्योंकि नई बात यही है कि साथ रहते भी स्वप्न मात्र भी अपवित्रता का संकल्प नहीं आए, स्वप्न में भी। यही संगम युग के ब्राह्मण जीवन की विशेषता है। तो ऐसे विश्व के शोकेश में आप एग्जाम्पल हो। एक सेकंड में अनुभव करेंगे, बाबा महामंडलेश्वरों के सामने बड़े बड़े अभिनेता नेताओं, रॉयल जितने भी हैं सबके सामने हमें सैंपल और एग्जाम्पल के रूप में सबके सामने प्रस्तुत कर रहा है कि देखो ये हमारे यज्ञ की शान है, ये प्रवृत्ति में रहने वाले बच्चे ये महान हैं। देखो अपने दर्शनीय वंदनीय वरदानी परम पवित्रता वाली रॉयल्टी वाली चरित्र को देखो, तो आपको देख सब में ताकत आएगी, हम भी बन सकते हैं। ठीक है ना, शक्तियां ठीक है, पक्के हो ना, कच्चे पक्के तो नहीं, पक्के। बाप दादा भी आपको देख बहुत खुश है, मुबारक हो मुबारक हो, देखो कितने हैं, बहुत अच्छे। तो बाबा का दिल गदगद हो गया और हम सबका भी बहुत गदगद। बाकी रही टीचर्स, टीचर्स के बिना तो गति नहीं। टीचर्स उठो, अच्छा पांडव भी अच्छे अच्छे हैं। वाह, टीचर्स की विशेषता है कि हर टीचर के फीचर से फ्यूचर दिखाई दे। अभी भी जब बाबा आए थे परसों, यही नशा था, कुछ दिनों से यही। और हम सब भी टीचर हैं, कोई भी हम ये नहीं भूलें कि हम टीचर नहीं हैं, बेशक हम समर्पित नहीं हैं, लेकिन हम खुद के तो टीचर्स हैं ना। अपनी मन बुद्धि संस्कारों के, अपनी सब चीज के कर्मेंद्रियों को हम हर पल टीच करते हैं। और हमसे हर जुड़ी, चाहे वो लौकिक आत्मा है, चाहे हमारे दूर दूर के रिश्तेदार हैं, हम सबके लिए एक टीचर ही तो है ना। तो बाबा क्या बोल रहे हैं, हमारी फीचर से फ्यूचर दिखाई दे, फीचर से, या हर एक टीचर के फीचर से फरिश्ता स्वरूप दिखाई दे, मीन्स इतना हल्कापन। ऐसे टीचर्स जिनका रिश्ता जो है ना वो लौकिक वाला रिश्ता भी नहीं रह गया है, सबसे एक फरिश्ता का नाता है। ऐसे टीचर्स होना, आप फरिश्तों को देखकर और भी फरिश्ते बन जाएं। जैसे आप वैसे आपके इर्द गिर्द जितनी भी आत्माएं हैं वो भी आप समान बन जाएं। देखो कितने टीचर्स हैं, फॉरेन ग्रुप में टीचर्स बहुत हैं। अभी तो सोचो बाबा 20 साल पहले की बात बता रहे हैं, अब तो कितनी रौनक, कितनी रौनक है।
तो अभी तो थोड़े आए हैं, जो नहीं आए हैं उनको भी बाप दादा याद कर रहे हैं। अच्छा है, तो ये सोचेंगे मधुबन में जो बच्चे अभी नहीं गए इस सीजन में, बाबा उनको याद कर रहा है, बुला रहा है। अभी टीचर्स मिलके यह प्लान बनाओ, अपने चलन और चेहरे से बाप को प्रत्यक्ष कैसे करें। जो हमने शुरू में ड्रिल की थी, सर्वव्यापी का बाबा नशा चढ़ा रहे हैं कि कैसे हम हर बच्चे से बाबा प्रत्यक्ष होना चाहिए। तो दुनिया वाले कहते हैं परमात्मा सर्वव्यापी है और आप कहते हो नहीं है। लेकिन जब बाबा लेकिन कहते हैं तो बाबा का कुछ समझानी होती है। बाप दादा कहते हैं अभी समय प्रमाण हर टीचर में बाप प्रत्यक्ष दिखाई दे तो सर्वव्यापी दिखाई देगा ना। हर जगह टीचर ही टीचर है, तो हर जगह वो उसी की प्रत्यक्षता होगी, वही हर जगह नजर आएगा। जिसको देखे उसमें बाप ही दिखाई दे। कहते हैं ना उसमें भगवान, उसमें भगवान, कण कण में। तो ये हमारी उस सर्व, सर्वोच्च अवस्था का प्रतीक है, जब हमारे दर्शन से परमात्मा हमारे फीचर से नजर आए, हमारे बोल से, हमारे नयन से, हमारी वाइब्रेशंस में वो परमात्मा का दुआएं और राहत भरी हो, तो आत्मा परमात्मा के आगे छिप जाए। बाबा क्या नशा चढ़ा रहे हैं, हम हर एक आत्मा जो अभी सुन रहे हैं, तो हम में से हमारी आत्मा का भी किसी को दर्शन नहीं हो, लेकिन परमात्मा उसका दर्शन हो और हम आत्मा छिप जाए उस परमात्मा दर्शन के आगे और परमात्मा ही दिखाई दे, यह हो सकता है। अच्छा, इसकी डेट फिक्स करो। इसकी डेट फिक्स क्या? डेट तो फिक्स होनी चाहिए ना। तो बाबा को हम प्रॉमिस करेंगे, बाबा हर पल हमारा आपका कंबाइंड स्वरूप रहेगा और हमारी पूरी भरसक यही रहेगा प्रतन, हम नजर नहीं आए आप नजर आओ। तो डेट कौन सी है इसकी, कितना समय चाहिए, अब से चालू करेंगे, अब से चालू करेंगे। अच्छी हिम्मत है, कितना समय चाहिए? 2002 चल रहा है, अब देख लो 21 चल रहा है, अभी 2000 कब तक? तो बाबा क्या पूछ रहा है, अब 2021 कब तक? यही आवाज बाबा की सुने। तो टीचर्स को यही अटेंशन रखना है कि बस अभी बाप के अंदर मैं समाई हुई दिखाई दूं। सबसे सुंदर महावाक्य इस वाणी का कि बस अभी बाप के अंदर मैं समाई हुई, मैं सिमट गई, समा गई, तो बाप के अंदर मैं समाई हुई दिखाई दूं, मेरे द्वारा बाप दिखाई दे। प्लान बनाएंगे ना, डबल विदेशी मीटिंग करने में होशियार है, तो अभी यह मीटिंग करना, इस मीटिंग के बिना जाना नहीं कि कैसे हम एक एक से बाप दिखाई दे। अभी ब्रह्मा कुमारियां दिखाई देती हैं। ब्रह्मा कुमारियां बहुत अच्छी हैं, लेकिन इनका बाबा कितना अच्छा है वह देखे, तभी तो विश्व परिवर्तन होगा ना। तो डबल विदेशी इस प्लान को प्रैक्टिकल शुरू करेंगे ना? करेंगे पक्का। अच्छा, तो आपकी दादी है ना, उसकी आश पूर्ण हो जाएगी। दादी जानकी की तरफ बाबा इशारा कर रहे हैं, ठीक है ना? अच्छा, अदर कुमार और माताएं जो सिंगल हैं वह उठो। अब बाबा बता रहे जो सिंगल चलते हैं वही निशा, आप भी सिंगल नहीं हो, हम में से कोई भी सिंगल नहीं है एक्चुअली। हमारे साथ कौन है हर पल, या तो वो युगल के रूप में या फिर पिता के रूप में। तो बाबा बोलते हैं आपका युगल तो बहुत पावरफुल है, मुस्कुराहट लाएंगे, मेरा युगल सबसे पावरफुल है, वो पतियों का पति है, युगल का युगल है। क्योंकि बाप दादा सभी बच्चों को कहते हैं कि आप सभी, आप और बाप कंबाइंड हैं, तो कंबाइंड हैं तो सिंगल हुए क्या? तो कहाँ सिंगल हुए आप? आप तो कंबाइंड हो। लौकिक जीवन अलग चीज है, लेकिन ब्राह्मण जीवन में कंबाइंड रूप में हो, ऐसे कंबाइंड हो जो कोई भी अलग नहीं कर सकता। ऐसे कंबाइंड हो ना, या अकेले हो, कंबाइंड हो, सदा बाप हर कार्य में सहयोगी है, साथी है, यह नशा रहता है ना। कभी अपने को अकेले तो नहीं समझते, कभी कभी समझते हो नहीं। पहले बाप दादा आप सबका साथी है और अविनाशी साथ निभाने वाले हैं। बाबा ने वायदा कर दिया, अविनाशी साथ, आखिरी सांस तक मैं उसके सम्मुख, वो मेरे सम्मुख, वो मुझ में समाया हुआ और मैं उसकी बाहों में, उसकी गोद में ही आखिरी सांस छोड़ने वाली हूँ। बाबा कहा और बाबा हाजिर है, कहते हैं हजूर सदा हाजिर है। तो मौज में रहते हो ना, उदास तो नहीं होते हो? होते हैं हाँ या ना नहीं करते, उदास तो नहीं है ना, मौज में रहते हो ना, मौजा ही मौजा है। हम बाप के बाप हमारे बाप आपकी हर सेवा में सहयोग देने वाले हैं। अगला वरदान दे दिया। इसलिए इसी रूहानी नशे में सदा रहना, हम कंबाइंड हैं, कंबाइंड है ना, बहुत अच्छे रूहानी नशे वाले हैं, नशा है ना, बाप दादा को अति प्रिय से भी प्रिय हैं। तो यही वाणी का विराम करते हैं, बाकी कल करेंगे। तो अगले एक मिनट में जो हमने सुना उसके सुंदर एहसास में जाएंगे और बाबा का शुक्राना करेंगे कि वो हमारा कितना सुंदर दर्शन बाबा ने कराया और कितनी मीठी मीठी नशे चढ़ाए, कोई पारावार ही नहीं नशों का। तो शुक्रिया करेंगे, शुक्रिया बाबा, और सब साइलेंस में बैठेंगे। ओम शांति। शांति।
Om Shanti. Thank you Anshu sister, बहुत अच्छा से अ, अनुभव करा के बीच बीच में मुरली पढ़ी। Thank you so much. So आप सभी अभी अपना मनन चिंतन शेयर कर सकते हैं।
ओम शांति। आज यही अच्छा लगा कि बस अभी बाप के अंदर मैं समाई हुई दिखाई दूं। तो डबल विदेशी को बाबा ने कहा कि डबल विदेशी से ही प्रैक्टिकल शुरू करेंगे ना प्लान को, तो आ, हमें भी अभी यही करना है कि बाबा ने जो कहा है वो करके दिखाना है। ओम शांति।
हाँ जी, बाबा ने विशेष अंडरलाइन कराई है, अटेंशन रखने के लिए बाबा ने कहा है। सो बाप के अंदर में समाई हुई दिखाई दूं, है ना। बाबा में नहीं, आत्मा नहीं दिखाई दे, परमात्मा दिखाई दे। से यही हमारा अटेंशन होना चाहिए। सो हम ये याद रखें, है ना। बाबा को हम ही प्रत्यक्ष करना है, सो बाबा को फॉलो करना है। और
ओम शांति। बाबा ने कहा परमात्मा के आगे आत्मा छिप जाए, और बाबा ने कहा लेना अर्थात मन में धारण करना, फील करना, तो अपने अनादिकाल, आदिकाल, मध्यकाल, संगम काल, सारे कल्प के प्योरिटी की रियलिटी पर्सनैलिटी याद करो। कोई क्या भी करे आपकी पर्सनैलिटी को छीन नहीं सकता। ओम शांति।
ओम शांति। आज बाबा ने सहनशीलता की देवी
आ, आपका आवाज कट हो रही है। अच्छा, और कोई शेयर करे? मेघा सिस्टर, आपका आवाज नहीं आ रही है।
ओम शांति। आज बाबा ने
बाबा कहते हैं कोई कुछ भी दो, आपकी सहनशीलता से गाली दे इतनी शक्ति है, लेकिन थोड़ा समय सहन।
ओम शांति दीदी बोल, मैं बोल सकती हूँ?
हाँ जी, हाँ जी, बोलिए।
आज बाबा ने कंबाइंड रहने के लिए कहा है, कहा है सिर्फ आप और बाप, नोबडी एल्स, यू नो, ऐसे कंबाइंड रहना है कि कोई हमें अलग ही नहीं कर सकते। तो कर्म करते हुए भी बाप, बाबा हमारे साथ है, हमारा साथी है, वो हमें हेल्प कर रहा है, सहयोग कर रहा है, ऐसा सोचना है, ऐसे कंबाइंड रहना है और ऐसे नशे में रहना है कि बाप यू नो स्वयं भगवान हमारा साथी है। ओम शांति।
हाँ जी, कंबाइंड स्थिति परमधाम में भी हम अनुभव कर सकते हैं, काम करते भी बाबा का साथ कंबाइंड अनुभव कर सकते हैं। कविता सिस्टर बोलिए।
हूँ। ओम शांति।
मैं बोलूँ क्या?
हाँ हाँ, ओम शांति, बोलिए।
तब
जी।
बाबा कहते हैं वृत्ति में भी पवित्रता को धारण करो, सभी को शुभ भावना शुभ कामना दो और सभी को आत्मिक रूप में देखो, आत्मा भाई भाई के रूप में या फरिश्ता रूप में देखो। और वृत्ति दृष्टि में भी प्योरिटी और तीसरा कर्म में भी प्योरिटी, कृति में भी सदा, कर्म में भी सदा हर आत्मा को सुख देना और सुख लेना। बाबा कहते हैं यही प्योरिटी की निशानी है। तो वृत्ति दृष्टि और कृति में तीनों में धारणा करो। अगर कोई कैसा भी हो, कितना भी दुख देता हो, इंसल्ट करता हो, गाली देता हो, तो आपको क्या सोचना है कि मुझे उनके जैसा नहीं बनना है, बाप दादा को फॉलो करना है। मैं मास्टर ब्रह्मा हूँ, ऐसा समझकर कोई भी मुझे दुख देवे, इंसल्ट करे, तो बाबा कहते ये मेरा कर्तव्य नहीं है। तो मेरा कर्तव्य क्या है कि सहनशीलता की देवी बन, उनको शुभ भावना शुभ कामना देना। ओम शांति।
जी, हमारा कर्तव्य है सुख देना, है ना, जो भी कैसे ही व्यवहार करे हम उनको प्रति शुभ भावना शुभकामना देना, सुख देना।
सिस्टर
हाँ जी, काफी सिस्टर बोलिए।
सिस्टर वैसे तो बाबा हर साकार मुरली में कहते हैं कि आ, भगवान सर्वव्यापी नहीं है, लेकिन आज बाबा ने कहा है कि आ, हम हम कहते हैं कि सर्वव्यापी नहीं है परमात्मा, लेकिन बाबा ने आज ऐसा बोला है कि बाप को ऐसा प्रत्यक्ष करना है कि सब में वो ही दिखाई दे। सो ये जरा समझाएंगे?
हम्म, हाँ जी। सो कोई शेयर करना चाहते हैं इसके बारे में? उसके पहले एक मिनट, अ, कविता दीदी, गुंजन, अ, गुंजा दीदी आप शेयर करें, आपका अनम्यूट है।
ओम शांति दीदी जी, मैं मुरली के पॉइंट बताती हूँ।
हाँ जी, ओम शांति।
हाँ जी, बोलिए।
हाँ जी, बाबा का कहने का मतलब ऐसा है कि हम हमारे फेस से बाबा दिखाई दे। बाबा ऐसा नहीं कह रहे हैं कि बाबा सर्वव्यापी हैं, बट बा, बाबा को जो सर्वव्यापी लोगों ने कह दिया है वो इसी धारणा से कहा है कि इस समय बाबा, जब बाबा को प्रत्यक्ष होना होता है, वो हमारे गुणों से, शक्तियों से, स्नेह में बाबा दिखाई दे कि बाबा प्यार का सागर है तो हम भी सबके लिए प्यार का सागर बन जाएं। इस, इस तरीके से हम बाबा को प्रत्यक्ष करें, बाबा दिखाई दे। लेकिन बाबा सर्वव्यापी है, बाबा का कहने का मतलब ये नहीं है इसमें।
ओम शांति।
हाँ जी। सो बाबा का गुण कर्तव्य हमारा अंदर दिखाई दे, है ना। सो ये मतलब है, बाबा सर्वव्यापी नहीं है, भगवान सर्वव्यापी नहीं है, लेकिन हम बच्चे आत्माएं सर्वव्यापी है, है ना। सो बाबा का जो गुण है, शक्ति है, उनका जो कर्तव्य है हमारा द्वारा प्रकट होता है, तब बोलते हैं, जैसे लौकिक में भी बोलते हैं ना, शंसोस फादर, है ना। समटाइम्स बोलते हैं उनका फीचर से, उनका वे ऑफ बिहेवियर से हम बोलते हैं जैसे तो उसका पापा का जैसा है, मम्मा का जैसा है, है ना। सो ऐसे हम भी बाबा को प्रत्यक्ष करना। तो इससे क्या होता है, सभी कैसे लगता है, है? एक एक जैसा बाप जैसा दिखते हैं, है ना। समटाइम्स हम दीदी को, दादियों को हम देखते हैं तो कैसे हमको महसूस होता है, ये जैसे कि बाप दादा है, है ना। उनका हाव भाव, उनका बोलना, उनका प्यार करना, ये सब है ना, हमको ऐसे लगता है। उस तरफ से हम बोल सकते हैं परमात्मा सर्वव्यापी है। अच्छा, और कोई शेयर करना चाहते हैं?
ओम शांति दीदी जी, आवाज जा रही है?
हाँ जी, हाँ जी, बोलिए।
ओके। बाबा कह रहे हैं आप आपको युगल रहने की छुट्टी क्यों दी है? प्रवृत्ति में रहने की छुट्टी क्यों दी है? जानते हो? क्योंकि युगल रूप में रहते हैं महामंडलेश्वर को आपको पाँव में झुकाना है। इतनी हिम्मत है? यह लोग कहते हैं कि साथ रहने में पवित्रता मुश्किल है, लेकिन आप लोगों को सहज है। ओम शांति।
ओम शांति। आज बाबा ने एक नया टाइटल दिया है कि आप मास्टर ब्रह्मा हो, अर्थात ब्राह्मण हो। और बाबा ने आज सहनशीलता के बारे में बहुत अंडरलाइन किया है। तो ये सहनशीलता का ऐसा गुण है कि ये सहन शक्ति भी है और सहनशीलता भी है, एक गुण भी है और शक्ति भी है। तो इसके बारे में एक क्लास में हमने सुना था, जगदीश भाई ने कहा था कि जब हम मधुबन में गए थे तो एक कुटिया थी, वहाँ पे एक सन्यासी रहता था, वो बाबा को, ब्रह्मा बाबा को गालियां देता था। बाबा उनको मित्र कहते थे कि ये हमारा मित्र है। तो इसी का बाबा ने आज विस्तार किया है मुरली में, कहा है कि कोई गाली दे या कोई इंसल्ट करे तो भी आपको सहन करना है। तो बाबा ऐसे ही कहते थे कि निंदा हमारी जो कहे मित्र हमारा सो हो। ओम शांति, thank you.
हाँ जी, बहुत बड़ी बातें हैं। और कोई रिस्पेक्ट ना दे, इंसल्ट करे, गाली दे, आपको डिस्टर्ब नहीं होना है, है ना, हम डिस्टर्ब नहीं होना है। सो उसके लिए हम साक्षी होकर देखना, तभी तो सहनशील शक्ति आ जाएंगे, है ना। ये ड्रामा में है, उनका पार्ट है, ऐसे हम देखेंगे तो हम सहन कर सकते हैं, है ना। हमारा पार्ट को, हमारा कर्तव्य को याद रखना तब, है ना। हम, हम सभी को सुख देना है, सो हमको सहनशील सहनशीलता का देवी बनना है। हाँ जी, पुष्पा बहन जी बोलिए।
ओम शांति दीदी, आवाज आ रहा है बहन?
हाँ हाँ जी, हाँ जी,
आज बाबा ने बोला विदेशी मुख्य टीचर से बहनों से बहनों से सभी ने सेवा के प्लान अच्छे अच्छे थे जो बना बनाना चाहिए और उन सेवा में आपका राज बनाना है और सेवा के साधना साधना के आवश्यक के आवश्यक अनुसार मनसा भी हो वाचा भी हो साथ ही साथ हो, सेवा स्व उन्नति दोनों से दोनों ही साथ होना चाहिए, ऐसा सफलता पाएंगे बोल के बोले हैं। ये बहुत अच्छा लगा पॉइंट मुझे। ओम शांति।
हाँ जी।
सिस्टर, श्वेता सिस्टर, आज जो भी बाबा बोलते हैं कि सिर्फ अमर रहना, तो उसके पीछे का बाबा का मीनिंग क्या है?
जी। सॉरी सॉरी, आप फिर से बोलिए।
बाबा ने कहा सिर्फ अमर रहना।
यस, हाँ। सो बाबा ने उसके पहले करना प्योरिटी का भी नशा, सहनशील देवी देवता बनने का भी नशा। सो इसको हम सिर्फ अमर रहना है ना। सो बाबा जो बोलते हैं प्योरिटी और सहनशीलता में हम सदा एक रस रहे, है ना। सो नीचे ऊपर नहीं होना इसका मतलब। और कोई शेयर करना चाहते हैं इसके बारे में? हम्म, बाबा का कहने का भाव है हमारा, हमारा निजी स्वरूप ही क्या है? प्योरिटी है ना। हमारा गुणधर्म ही प्योरिटी है, वो सदा हमारा साथ है, हम उसको भूलना नहीं है। मैं आत्मा पवित्र हूँ, है ना, है ही पवित्र आत्मा। सो इसका बाबा ये कहना चाहते हैं, आप कभी भी अपवित्र, हाँ? हम ड्रामा अनुसार अपवित्र बनते हैं, लेकिन हमारा निजी स्वरूप क्या है? पवित्र है, उसको याद रखने के लिए बाबा कहा। जी पुरुषोत्तम भाई जी आप बोलिए।
जी, उसी के आगे हम ऐड करना चाहेंगे कि अमर भव का मतलब ये भी हो सकता है कि बाबा का साथ कभी नहीं छोड़ना, मतलब कुछ भी हो, हो जाए लेकिन बाबा के साथ ही रहना। ओम शांति, थैंक यू.
अमर माना अविनाशी है ना, सदा रहते हैं, सदा रहने वाले को अमर कहते हैं। सो हमारा प्यूरिटी, जो भी भाई ने शेयर किया, बाबा का साथ का रिश्ता हो, ये सब हमारा अविनाशी है, है ना। अविनाशी संबंध है, बाबा का साथ अविनाशी संबंध है। हमारा गुण धर्म अविनाशी है, जैसे बाप अविनाशी है, हम बच्चे भी अविनाशी है। सो हम कभी-कभी भूल जाते हैं ना, हम सोल कॉन्शियस के बजाय हम बॉडी कॉन्शियस में आ जाते हैं, तब ये सारा गुण धर्म हम भूल जाते हैं। इसलिए बाबा ने इसको याद रखने के लिए कहा है, सदा अमर भव का वरदान को कभी भूलना नहीं, याद रखने के लिए कहा। सो मैं अमर हूँ तो हमारा, मैं आत्मा अमर हूँ, मेरा गुण धर्म भी अमर है, उसका साथ वो भी आ जाता है। तो ऐसे हम समझते हैं। काफी सिस्टर समझ में आई?
हाँ, थोड़ी थोड़ी।
अच्छा, और कोई शेयर करना चाहते हैं इसके बारे में?
ओम शांति सिस्टर, हम एक पॉइंट शेयर करें।
हाँ जी, हाँ जी, बोलिए।
इजीएस्ट ये है कि बाबा ने आजकल भी बोला था ना, अभी बाबा आए थे कि अमर भव मीन्स मतलब हर पल जिंदा दिली रहकर आत्मा के नशे में हमेशा जियो, वो आत्मा का भान जो नशा है वो कभी भी कम ना हो। तो यही मतलब है, जैसे आप बता रहे थे कि सदा अविनाशी और अमर मीन्स एवर एवरी मोमेंट इतना ज्यादा भरपूरता में आत्मा के गुणों में, आत्मा के एहसास में हमेशा जीना, कभी भी मरना नहीं, मीन्स कभी भी देहभान में नहीं आना। ये हमें ऐसा लगा और चिंतन ये हो सकता है कि कभी भी हम देहभान के पुरानी वृत्तियों में, द्वापर वाले संस्कारों में ना जिए, लेकिन अमर भव मीन्स उस प्यारे एहसास में, परमात्मा के होने के, उस आत्मा के गुणों के एहसास में, उस पवित्र रूहानी चमक के एहसास में अमर हर पल जिए, हर पल उत्सव। ओम शांति।
हाँ जी, बहुत अच्छा। सो और कोई लास्ट एक दो पॉइंट शेयर करना चाहते हैं?
ओम शांति। आज बाबा ने अपने आप को देखने को कहा कि दर्पण तो आप सबके पास है ना, दर्पण है तो देख सकते हो, तो देखो हमारे अंदर प्योरिटी की रॉयल्टी कितनी परसेंट में है। हमारे चेहरे से प्योरिटी की झलक दिखाई देती है, चलन में प्योरिटी की फलक दिखाई देती है। फलक मतलब नशा। तो हमें अपने अंदर झांक कर अपने मन में भी देखना है कि हमारे अंदर वो रूहानी नशा है, वह वह प्योरिटी की रॉयल्टी की परसेंटेज कितनी है, क्योंकि हम खुद ही अपने आप को जानते हैं। ओम शांति।
आज ऑल्सो बाबा ने कहा है कि जब भी कोई बैड वर्ड्स गाली सुनाता है, कुछ बोलता है जो हमें अच्छा नहीं लगता है, तो उस वक्त ये सोचो कि मेरा कर्तव्य क्या है। आज बाबा ने ऐसा बोला है कि उस वक्त हमें हमारा बाबा बाबा ने हमें क्यों चूज किया है, किसके लिए हम आए हैं यहाँ पे। तो हमारा कर्तव्य है विश्व कल्याण का, तो ये हमें याद रखना है। ओम शांति।
हाँ जी। सो वो अमर भव के साथ और एक बाबा ने पॉइंट इधर शेयर किया है ना, जब तक ब्राह्मण जीवन में जीना है तब तक संपूर्ण पवित्र रहना ही है। ओके, ये अविनाशी भव का वरदान का साथ ये जोड़ सकते हैं हम। सो निरंतर प्यूरिटी के पर्सनैलिटी में हम रहना है। सो बाबा उसके बारे में कहा है। अच्छा, अभी टाइम हो रही है, सो हम क्या होमवर्क लेंगे आज?
पवित्र रहना है, मन वचन कर्म से।
अच्छा, वेरी गुड। सो उसको हम प्रैक्टिकल में अनुभव करेंगे, हाँ, है ना, सारे दिन में। सो बाबा ने कहा ना, पवित्रता की वृत्ति, दृष्टि, कृति, हम्म, ये तीनों बाबा ने जैसा कहा वैसे हम फॉलो करें, है ना। वृत्ति में शुभ भावना, शुभ कामना रहना, दृष्टि में सदा हर एक को आत्मिक रूप में देखना और फरिश्ता रूप में देखना। तो तीसरा है कर्म, और कर्म में भी सदा हर आत्मा को सुख देना और सुख लेना। सो हम इसको प्रैक्टिकल में प्रैक्टिस करेंगे, है ना। हमारा सोचना भी एक कर्म है, है ना। देखना, बोलना, करना, ये सब कर्म में भी आता है। सो हम बाबा जो जैसे बोला है वैसे ही हम होमवर्क स्ट्रिक्टली हम अटेंशन दे करके उसको हम फॉलो करेंगे। बाबा ने कहा ना, वृत्ति, दृष्टि और कृति में तीनों में ये धारणा हो। कोई कोई क्या भी करता है, दुख भी देता है, इंसल्ट भी करता है, लेकिन हमारा कर्तव्य क्या है, है ना। बाबा ने कहा क्या दुख देने वालों को फॉलो करना है या बाप दादा को फॉलो करना है? Follow father. सो हम सब मास्टर ब्रह्मा हैं। सो हमारा कर्तव्य है सभी को दुख सुख देना, दुख नहीं देना। सो बाबा ने कहा सहनशीलता देवी बनना है हमको। सो ये याद रखना। अच्छा, सो ये सब, ये होमवर्क। हाँ जी बोलिए कविता दीदी, आप कुछ बोलना चाहते हैं? अच्छा, सो हम, हाँ बोलिए दीदी, कुछ बोलना चाहते हैं?
No sir,
हाँ,
no sorry sorry by mistake.
okay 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 then. So अभी हम बाबा का याद में एक मिनट बैठेंगे। आप सबका कॉल में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और शेयरिंग भी बहुत अच्छा किया। Thank you. Om Shanti, good night. हम एक मिनट बाबा का याद में कंबाइंड स्वरूप में स्थित होकर रहेंगे। ओम शांति।
Om Shanti. Good night.